मैम एक नंबर से हर बार रह जाती हूँ, बहुत मेहनत की है सीटेट में, बट फिर भी क्या करना चाहिए? तो आप एक नंबर से नहीं रहना है आपको, आपको दस नंबर बीस नंबर एक्स्ट्रा लेके आने हैं। वो जो सिलेबस है, अगर आप सीटेट में सिर्फ सिलेबस से पढ़ लेते हैं और प्रीवियस ईयर देख लेते हैं, इनफ हो जाएगा, है ना। सीटेट कुछ नहीं करना, आंख बंद करके कोई कोई एक्स्ट्रा तिगड़म नहीं लगानी। एक तो सिलेबस पे स्टिक करना है, ऐसा ना हो आप पढ़ रहे हो सर्वनाम और संज्ञा और वो एक नंबर में ही आ रहे हैं, पता चल रहा है कि पेडागॉजी आ रही है, पता चल रहा है कि पैसेज आ रहा है, है ना, पता चल रहा है एनसीईआरटी आ रही है, और previous year questions, that's it, खत्म कहानी, और कुछ नहीं पढ़ना आपको। और ये सिलेबस पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि भाई एनसीईआरटीज इंपॉर्टेंट है, उसकी भी मैंने समरीज भी बनाई हुई हैं। तो यही दो तीन चीजें हैं जिसमें कहानी खत्म हो जाती है और कुछ करना नहीं है। और प्रीवियस ईयर भी 2011 से नहीं करने हैं, अभी 2018 से कर लो, बहुत हो जाएगा। क्वेश्चन है, जब आप क्वेश्चंस कराते हो तो 30 आउट ऑफ 30 आते हैं, पर जब खुद करती हूँ तो 30 आउट ऑफ 23 यानी 23 आउट ऑफ 30 आते हैं, पर पहुंच जाती हूँ, ऐसा क्यों? देखो इसमें ना एक ये बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि जब साथ में डिस्कशन हो रहा होता है तो आपके पूरे पूरे नंबर आ जाते हैं, सारे क्वेश्चन सही हो जाते हैं, लेकिन जब आप खुद करते हैं तो इसमें दो रीजन हो सकते हैं। एक तो ये हो सकता है कि प्रैक्टिस की कमी है, है ना, तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, आप खुद प्रैक्टिस कीजिए बैठ करके अकेले में, क्योंकि पेपर आपको अकेले ही देके आना है, वो आपको स्कैफोल्डिंग मिल रही होती है ना तब साथ में। दूसरी, दूसरा एक बहुत बड़ा रीजन पेडागॉजी में हो सकता है कि आप उस क्वेश्चन को ठीक से रीड करके समझ नहीं पा रहे हैं उसका कॉन्टेक्स्ट। तो ये प्रैक्टिस से ही होगा कि जब आप ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो वो किस संदर्भ में पूछा गया है, क्योंकि जिस तरह से मैं पढ़ती हूँ तो आपको तुरंत समझ आ जाता होगा, क्योंकि मेरा अपना एक एक्सपीरियंस है या जो भी एक्सपर्टीज कह लीजिए, what ever it is, but जब आप करेंगे या कोई भी टीचर, लेकिन जब आप करेंगे तो वो कॉन्टेक्स्ट समझने में, वो पढ़ के आप सही संदर्भ में समझ पा रहे हो कि नहीं, उसके लिए भी प्रैक्टिस चाहिए होगी। तो इसके दो ही रीजन हो सकते हैं। सीटेट का फॉर्म कब से फिल, मुझे लगता है सितंबर तक खींच देंगे ये लोग, हो सकता है अगस्त मिड में दे दें, आगे की कहानी के बारे में बता दें, who knows, अभी तो कुछ भी नहीं पता। तो अगस्त में भी दे सकते हैं, नहीं तो maximum September, max to max September, नहीं तो अगस्त में भी चांसेस हैं कि दे दें।